इस शम्स जालनवी अदबी नगरी जहाँ पर उर्दू कॉन्फ्रेंस हो रही है, अगर आप कुछ लेकर जा रहे हैं तो वो मोहिबुल हक साहब जो आपको देंगे वो आपकी विरासत होगी। उसी तर्ज पर उसलिए हमको आने वाले एक साल तक काम करना है, इसलिए मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा कि आप उनको समाअत बनाएं। लीजिए, आपके सामने पेश हैं मोहिबुल हक साहब।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सदर ज़ी वक़ार, हुकूमत महाराष्ट्र के साबिक़ वज़ीर जनाब संजय बंसोड़े साहब, इस सहरोज़ा इल्म व अदब उर्दू से उर्दू को फ़रोग़ देने की कोशिश से मुताल्लिक़ जो ये सेमिनार मुनक़िद हुआ, उसकी रूह रवां डॉक्टर अंजुम कादरी साहबा, मेरे अज़ीज़ दोस्त जनाब अहमद सरवर साहब, ख़वातीन व हज़रात, अभी जब मैं यहाँ आया तो कुछ बच्चे तकरीर कर रहे थे, कुछ बच्चे नग़मे सुना रहे थे, कुछ बच्चे नज़में सुना रहे थे, और उन बच्चों को देखकर मुझे और उनकी बातें सुनकर ये याद आया कि ये मेहर ताबां से कोई कह दे वो अपनी किरणों को गिन के रख ले, ये मेहर ताबां से कोई कह दे वो अपनी किरणों को गिन के रख ले, हम अपने सहरा के ज़र्रे ज़र्रे को खुद चमकना सिखा रहे हैं। ये इवेंट बहुत छोटे नहीं होते हैं, जो बच्चे छोटे यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं, आपके सामने आकर के तकरीर करते हैं, स्टेज पे आते हैं, इन बच्चों में आने वाले दिनों के ए पी जे अब्दुल कलाम को आप देखिए, इन बच्चों में आने वाले मुल्क के वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और मुल्क के साइंसदान, क्रिकेटर, स्पोर्ट्समैन, उन तमाम को देखिए। ये मुल्क का मुस्तकबिल हैं, इनकी हौसला अफजाई हमें भरपूर करनी चाहिए। मैं आपके सामने दयार सर सैयद से आया हूँ। दयार सर सैयद यानी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से। अट्ठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में एक अदारा सर सैयद अलैहि रहमा ने कायम किया। आप सब जानते हैं कि अट्ठारह सौ सत्तावन के गदर के बाद पूरे हिंदुस्तान में जो मुसलमानों की हालत थी और अंग्रेज़ों ने बतौर ख़ास मुसलमानों को बगावत का ज़िम्मेदार करार देकर दिल्ली में उनके दाखिले को ममनू करार दे दिया था। मुअर्रिख़ीन लिखते हैं कि दिल्ली से लेकर मेरठ तक की शाहराह पे अगर आप चले जाइए तो कोई ऐसा दरख्त नहीं था जिस पे किसी बारिश मुसलमान की लाश लटकती हुई नज़र ना आती हो।
एक ऐसी हालत में कि जब ये कहा जा रहा था कि ये दो कौमें, यानी अंग्रेज़ों को सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि हिंदू और मुसलमान मिल करके इन्होंने बगावत को, बगावत की थी, जैसे पहली जंग आज़ादी कहते हैं। अंग्रेज़ों ने इसे बगावत कहा, हम उसे पहली जंग आज़ादी कहते हैं। तो उन्होंने ये कहा कि ये हिंदू और मुसलमान इत्तेहाद अगर इस मुल्क में कायम रहेगा तो इस मुल्क में हमारी हुकूमत कायम नहीं रह सकती। तो पहली कोशिश ये थी कि उस इत्तेहाद को तोड़ना, और दूसरी कोशिश ये थी कि मुसलमानों को बतौर ख़ास, चूँकि वो बगावत का ज़िम्मेदार समझते थे, इसलिए उन्हें मातूब करना। आपके दरमियान जनाब समीर सिद्दीकी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ। तो देखिए, ऐसे वक्त में जब हालात ये हों कि 600 साल से 700 साल की हुकूमत ख़त्म हो गई हो और एक कौम बेसरो सामानी की हालत ये थी कि मुअर्रिख़ीन बताते हैं कि वो ख़वातीन, वो पर्दा नशीन ख़वातीन जिनकी शक्लें आफताब व महताब की किरणों ने भी ना देखी थी, वो दर बदर की ठोकरें खा रही थी, गलियों, चौराहों, नुक्कड़ और इधर उधर घूम रही थी। महलात में रहने वाले वो नवाबजादे, वो रईसजादे अब रोटियों के लिए तरस रहे थे। ज़मीनें ज़ब्त की जा रही थी, इमलाक तबाह हो रही थी और ऐसा लग रहा था इस मुल्क से उस कौम का नामो निशान मिट जाएगा। ऐसे वक्त में शायद कुदरत को मुसलमानों की ज़बूहाली पे रहम आ गया और मुसलमानों के दरमियान से एक शख्स निकला जिसका नाम सर सैयद अहमद ख़ान है। सर सैयद अहमद ख़ान की सबसे बड़ी खूबी यह थी कि वो जज्बाती अंदाज में मैदान में लेकर तलवार लेकर के नहीं आ गए, बल्कि उन्होंने बहुत ही खामोशी से एक माहिर नब्बाज की तरह इस कौम की ज़बूहाली की वजह दरियाफ्त करने की कोशिश की और उन्होंने पाया कि इस ज़बूहाली की, अगर मुसलमानों की ज़बूहाली की वजह यह है तो वो तालीमी तौर पे उनके बैकवर्डनेस है। साइंटिफिक एजुकेशन के लिए मुसलमान तैयार नहीं थे, मॉडर्न एजुकेशन मुसलमान हासिल करने के लिए तैयार नहीं थे। उस ज़माने में, उस ज़माने के मशहूर शायर थे अकबर इलाहाबादी, जो अपने तंज़ मज़ाह की वजह से जाने जाते थे। आप ये समझ जाइए कि वो नेमतें जो बरतानवी इस्तेमारियत के नतीजे में हमें हासिल हुई थी, किसी ना किसी सूरत से उनको भी कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। यानी हर वो चीज़ जिसका ताल्लुक़ बरतानिया से था, हर वो चीज़ जिसका ताल्लुक़ अंग्रेज़ों से था, चाहे वो मॉडर्न एजुकेशन हो, चाहे वो साइंस हो, सबको रिजेक्ट करने के लिए तैयार थे मुसलमान, कभी भी उसे तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं थे। अकबर इलाहाबादी मिसाल के तौर पे कहते हैं कि हर्फ पढ़ना पड़ा है टाइप का, हर्फ पढ़ना पड़ा है टाइप का, पानी पीना पड़ा है पाइप का। यानी अंग्रेज़ों के आने के बाद अगर वाटर सप्लाई सिस्टम बेहतर हो रहा है तो उसको भी वो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। तालाब और कुएं से पानी पीने को बेहतर समझा जा रहा है और वाटर सप्लाई को बुरा समझा जा रहा है। आप ये अंदाज़ा लगाएं कि टाइप राइटर से लिखे हुए, आप जानते हैं कि उसके ख़िलाफ़ भी एक एटीट्यूड था कि इससे पढ़ना जायज़ नहीं है, बतौर ख़ास अगर अरबी में कुछ लिखा जाए तो उसे नहीं पढ़ना चाहिए, टाइपराइटर से लिखा हुआ। ये एटीट्यूड था।
ऐसे वक्त में सर सैयद अहमद खां कहते हैं कि आपकी मुरव्वजा तालीम जो हिंदुओं और मुसलमानों में इस मुल्क में तालीम है, वो तालीम ऐसी है कि इससे हिंदुस्तानी कभी पनप नहीं पाएंगे और अंग्रेज़ों का मुकाबला नहीं कर सकते। तो वो क्या बताना चाहते थे कि आपको मॉडर्न और साइंटिफिक एजुकेशन की तरफ आना है। लेकिन आप अंदाज़ा लगाइए रिएक्शन का, फतवे सर सैयद के ख़िलाफ़ सादिर होते हैं और ये कहा जाता है कि इस शख्स को कत्ल कर देना चाहिए और इसके बनाए हुए मदरसे को मिसमार कर देना चाहिए। लेकिन वो शख्स इन बातों की परवाह नहीं करता और मदरसतुल उलूम अलीगढ़ की बुनियाद डालता है। अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ पचहत्तर में मदरसतुल उलूम की बुनियाद पड़ती है और अठारह सौ सतहत्तर में वो जाकर के एम ए ओ कॉलेज बन जाता है और उन्नीस सौ बीस में यूनिवर्सिटी बन जाती है। सर सैयद के बारे में अल्ताफ़ हुसैन हाली लिखते हैं कि एक बार बहुत बारिश हो रही थी और बिजलियां कड़क रही थीं, शोर इस कदर था कि कुछ सुनाई नहीं देता था। रात के आखिरी पहर में किसी की हिचकियों की आवाज़ आ रही थी, किसी के रोने की आवाज़ आ रही थी। शिबली नुमानी उठ के देखते हैं कि ये कौन शख्स है और ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो वो देखते हैं कि एक शख्स मुसल्ला बिछा करके ज़ारो कतार रो रहा है और वो रो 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 कर ये दुआ कर रहा है कि या अल्लाह मेरी इस ज़वाल आमादा कौम को तू फिर से उभार दे, उनके ज़हनों को हमवार कर दे कि वो तालीम की तरफ गामज़न हो जाएं, उनके ज़हनों को हमवार कर दे इसलिए कि वो जदीद तालीम को एक्सेप्ट कर लें। मैं इसलिए कहता हूँ कि चाहे आप लातूर में हों, चाहे आप Udgir में हों, चाहे आप हैदराबाद में हों, चाहे आप दिल्ली में हों, सर सैयद अलैहि रहमा का एहसान सब पर है, इसलिए कि आप अगर मॉडर्न एजुकेशन की तरफ हैं तो ये सर सैयद अलैहि रहमा की देन है। आज क्या हालात अठारह सौ सत्तावन के गदर के बाद या पहली जंग आज़ादी के बाद जो इस मुल्क में थे, क्या उससे ज़्यादा हालात ख़राब हैं? सर सैयद ने एक रास्ता दिखाया कि जब हालात ख़राब हों तो इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग की तरफ आइए, आप अपने इदारों को मजबूत कीजिए, अपनी सफ़ों को मुनज़्ज़म कीजिए। जो लोग, जो कौमें गयूर होती हैं, अक्लमंद होती हैं, वो चैलेंजेस को अपॉर्चुनिटीज़ में बदल सकती हैं। तो चैलेंजेस को अपॉर्चुनिटीज़ में बदलने का हुनर पैदा होना चाहिए। निशान राह, अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि निशान राह दिखाते थे जो सितारों को, निशान राह दिखाते थे जो सितारों को, तरस गए हैं किसी मर्द राहदा के लिए, निगाह बुलंद सुखन दिलनवाज जां पुरसोज, यही है रख्ते सफ़र मीरे कारवां के लिए। अगर इस जज्बे के साथ आप आते हैं तभी आप तरक्की के मैदान में वहाँ पहुँचते हैं जहाँ आपको पहुँचना चाहिए।
मैं इस SADA Foundation जो है और जो इस तरह का जो इन्होंने इजलास मुनक़िद किया, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और जामिया मिल्लिया का इंफॉर्मेशन सेंटर हो। कुछ नहीं करना है, उसमें इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी कि आपको फॉर्म कब अप्लाई करना है, एडमिशन किन कोर्सेज में होता है, किन बुनियादों पे होता है, क्वालिफिकेशन क्या होती है, आपको हॉस्टल एकोमोडेशन कैसे मिलता है, ये तमाम चीज़ें आपको बताई जाएंगी। और साथ ही साथ जो डिफरेंट कॉलम्स में कभी-कभी परेशानियाँ होती हैं तो ये SADA Foundation के लोगों को ये ट्रेनिंग दी दी जाएगी और वो आपको फॉर्म फिलअप करने में भी मदद करेंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि आप इस इलाके से निकल करके दिल्ली, अलीगढ़ और मुख्तलिफ हिंदुस्तान की जो बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं उसका रुख करें। मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि अभी टाइम्स हायर एजुकेशन की रैंकिंग आई है और उस रैंकिंग में हिंदुस्तान की नौ यूनिवर्सिटीज़ को उन्होंने शामिल किया है, जिसमें अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ के ह्यूमैनिटीज़ के डिपार्टमेंट को हिंदुस्तान में नंबर वन पोजीशन मिली है। वहाँ जो research या स्टडी का जो मेयार है उसके बुनियाद पे हिंदुस्तान में सोशल साइंस ह्यूमैनिटीज़ के डिपार्टमेंट को नंबर वन पोजीशन मिली है। और डिफरेंट फैकल्टीज़ को भी आप देखेंगे तो वो रैंकिंग में शामिल है। तो मैं इसलिए कहता हूँ कि अगर आप अपनी मेहनत और कोशिश से आप अगर जदीद तालीम की तरफ रागिब होते हैं और यहाँ से निकलते हैं और इन शहरों का भी रुख करते हैं जहाँ पे आपके अजीम इदारे कायम हैं, तो न सिर्फ ये कि आप तालीम हासिल करते हैं, बल्कि सर सैयद अहमद ख़ान ने कहा था कि मैं तालीम गाह नहीं बना रहा हूँ, मैं तरबियत गाह भी बना रहा हूँ। तरबियत और तालीम दोनों पे जोर दिया जाता है। देखिए, एक बड़ी अजीब सी बात है कि हमारे दरमियान ये अक्सर गुफ्तगू होती है कि दीनी तालीम या दुनियावी तालीम, उर्दू मीडियम या वर्नाकुलर और उसके मुकाबले में इंग्लिश मीडियम, इन तमाम चीज़ों की बात होती रहती है। ये उस ज़माने में, सर सैयद के ज़माने में भी यही बहस चल रही थी कि मुसलमानों में तालीम कौन सी हो और तालीम का जो जो स्कीम ऑफ एजुकेशन है वो कौन सी होनी चाहिए। इस डिबेट को सर सैयद ने हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया और मैं ये समझता हूँ कि रोज़ क़यामत तक आपके लिए और हम सब के लिए ये रहनुमाई का ज़रिया बनता है। उन्होंने कहा कि हमारी यूनिवर्सिटी में तालीम का वो मेयार कायम होना चाहिए और वो तालीम हासिल होनी चाहिए कि जिसमें एक हाथ में साइंस, दूसरे में फ़लसफ़ा और सर पे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का ताज हो। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि जब सर सैयद अहमद खान ये कह रहे हैं कि सर पे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का ताज हो, एक में साइंस हो, दूसरे में फ़लसफ़ा हो, ये छोटी सी बात नहीं है। आप हो सकता है कि अगर आपके सर पे कलमा तैयबा का ताज ना हो तो हमारे दरमियान से कोई साइंसदान तो पैदा हो जाए और वो गाइडेड मिसाइल भी बनाए, लेकिन गाइडेड मिसाइल अगर मिसगाइडेड लोगों के हाथ में हो जाए तो वो बड़ा ख़तरनाक होता है।
सर सैयद अहमद खां क्या कहते हैं? सर सैयद अहमद खां कहते हैं कि इस मुल्क में हिंदू और मुसलमान दुल्हन, एक खूबसूरत दुल्हन की दो आंखें हैं, अगर एक आंख को नुकसान पहुंचता है तो दुल्हन की खूबसूरती मुतासिर होगी। सर सैयद अहमद खां कहते हैं कि इस हिंदुस्तान की जमुना और गंगा को वो मुक़द्दस दरिया कह के कहते हैं और कहते हैं कि हम इसी दरिया का पानी पीते हैं, यही आबो हवा में सांस लेते हैं, इसी मिट्टी से उगने वाले फसलों को खाते हैं, इस तरह से हम सब एक हैं। इस इत्तेहाद का पैगाम देते हैं। और इससे आगे बढ़ कर के जो सर सैयद अहमद खां कहते हैं, आज पूरी दुनिया में एक क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस की बात की जा रही है, तहज़ीबी तसादुम की बात की जा रही है, तहज़ीबी कश्मकश की बात की जा रही है। American political scientist Samuel P Huntington ने अपनी किताब the clash of civilizations and the remaking of world order में क्या लिखा है? वो लिखते हैं कि there can be no true friends without true enemies, यानी हकीकी दुश्मन के बगैर हकीकी दोस्त नहीं हो सकते। एक नॉवेल से कोट करते हुए अपनी किताब में वो कहते हैं कि you can not love what you are unless you hate what you are not, यानी आप इसको अगर हम सिंपल करें तो आप अपनी तहजीब से मोहब्बत नहीं कर सकते अगर दूसरी तहजीब से नफ़रत ना करें। आप अपने मज़हब से मोहब्बत नहीं कर सकते अगर दूसरे मज़हब से नफ़रत ना करें। आप अपनी ज़बान से मोहब्बत नहीं कर सकते अगर दूसरी ज़बान से नफ़रत ना करें। उसके मुकाबले में सर सैयद अहमद खां क्या करते हैं? सर सैयद खां कमेंट्री लिखते हैं बाइबल पे, और उस बाइबल पे कमेंट्री लिखते हैं इस मकसद के साथ ये साबित करने के लिए कि ईसाई, मुसलमान और यहूद व नसारा जो इनको आप कहते हैं, ये सब एक साथ मिल कर के रह सकते हैं, पीसफुल कोएग्जिस्टेंस के साथ रह सकते हैं पूरी दुनिया में। वो तहजीबी तसादुम के इस नज़रिए को उसी वक्त रिजेक्ट कर चुके थे। वो कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि ये कम्युनिटीज़ इनकम्पैटिबल हैं, ये अहले किताब हैं, इनके दरमियान बहुत सारी ममासलतें पाई जाती हैं, बहुत सारी यकसानियत पाई जाती है। अगर उन तमाम चीज़ों को देखा जाए तो ये तमाम कौमें पूरी दुनिया में अमन व आश्ती के साथ रह सकती हैं। अमन व आश्ती का, शांति का ऐसा ऐसा शख्स जो जिसकी वकालत कर रहा है, आप देखिए उसकी ज़रूरत क्यों है। मार्टिन लूथर किंग जूनियर जो अपने आप को गांधीयन कहते हैं बहुत फ़ख्र के साथ, और महात्मा गांधी के फ़लसफ़े अमल कर, करने वाले शख्स, वो कहते हैं कि there can there is no longer a choice between violence and non violence, यानी तशद्दुद और अदम तशद्दुद के बीच में चॉइस नहीं है। There is no longer a choice between violence and non violence, there is a choice between non violence और नॉन एग्जिस्टेंस। या तो नॉन वायलेंस या तो नॉन एग्जिस्टेंस, आपका वजूद ख़त्म हो जाएगा पूरी दुनिया से अगर आप अमन और शांति के पैगाम्बर ना बने और उसके लिए कोशिश ना करें, यानी पीस एक्टिविस्ट आप ना बने, पीस की कोशिश ना करें। दोस्तों, मुझे बहुत खुशी है कि मैं आपके दरमियान अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से यहाँ आया और मैंने ये देखा कि ये उर्दू का ये जश्न एक ऐसे पॉकेट में जहां मैंने इससे पहले कभी विज़िट नहीं किया था, इतनी बड़ी तादाद में उर्दू मीडियम स्कूल्स, इतनी बड़ी तादाद में उर्दू का असातिज़ा, इतनी अच्छी ज़बान बोलने वाले, इतना अच्छा लिखने वाले, बेहतरीन ज़बान में इज़हार तशक्कुर करने वाले, बेहतरीन ज़बान में इस्तकबाल करने वाले, मैं आप तमाम लोगों को सलाम अक़ीदत पेश करता हूँ और अंजुम कादरी साहबा और बतौर ख़ास हमारे दोस्त अहमद सरवर साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि जिन कोशिशों और काविशों से आपने इतनी महफिल सज-, इतनी अच्छी महफिल का इनेकाद किया है, इस तीन, इस तीन रोज़ा सेमिनार का जो इनेकाद किया है, इसके लिए आप बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। साथ ही साथ ये बात हमें याद रखनी चाहिए कि हमारे दरमियान अभी बहुत अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर मौजूद हैं, समीर सिद्दीकी साहब, जो आपसे ख़िताब करेंगे और यकीनन आप उनसे बहुत कुछ सीख के जाएंगे। बतौर ख़ास ये जो यहाँ पे तलबा हैं और तलबा व तालिबात हैं, उनको यकीनन ज़िंदगी की एक नई राह मिलेगी। मैं आखिरी बात आपके सामने पेश करना चाहता हूँ और वो ये है कि जो कौमें इदारा साज़ी नहीं करती, इदारा साज़ी का मतलब ये होता है कि आपके इंस्टीट्यूशंस नहीं बनाती, वो कौमें बहुत दिनों तक तरक्की की जो दौड़ है उसमें दूसरी कौमों के मुकाबले में कदम से कदम मिलाकर नहीं चल सकती। मुझे बहुत अफसोस होता है जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में गार्जियन अपनी बच्चियों के साथ आते हैं और जब वेटिंग लिस्ट में नाम होता है और उनका नाम फाइनली नहीं आ पाता तो गार्जियंस और बच्चियों को रोते हुए देखा है मैंने, और वो कहते हैं कि बड़ी ख्वाहिश थी कि बच्ची को अलीगढ़ में पढ़ाते, तो मैं कहता हूँ किसी और जगह पढ़ा लीजिए, तो वो कहते हैं कि अगर अलीगढ़ में दाखिला नहीं हुआ तो हम कहीं और नहीं पढ़ा सकते, कि जो तरबियत, जो तहज़ीब अलीगढ़ में है वो कहीं और नहीं मिल सकती और आज के हालात में बहुत ऐसे चैलेंजेस हैं जिनका मुकाबला करना मुश्किल है। तो क्या ये Udgir से लेकर इस पूरे मराठवाड़ा रीजन में इतनी बड़ी तादाद में जब आप मौजूद हैं, तो क्या 500 तकरीबन लड़कियों का हॉस्टल के साथ कोई गर्ल्स कॉलेज हो जिसमें वो महफूज रहकर अपनी तहज़ीबी शनाख्त को कायम रहते हुए बेहतरीन तालीम हासिल कर पाएँ? एक अलीगढ़, एक जामिया कितनी लोगों की ख्वाहिशात को पूरा कर पाएगी? तो क्या आप लोग इस जज्बे के साथ, ये जो आपके दरमियान अंजुम कादरी साहिबा और अहमद सरवर साहब मौजूद हैं, क्या इनके क़यादत में आप लोग कोई ऐसी तहरीक बर्पा नहीं कर सकते कि पूरे हिंदुस्तान से और हिंदुस्तान से बाहर से आप क्राउड फंडिंग के ज़रिए कोई ऐसा इदारा कायम करें जो आइडियल इदारा हो, जिसमें बड़ी तादाद में आपकी वो ख़वातीन जो पर्दा नशीन हैं, जिनको दूसरी जगहों पर तालीम हासिल करने में परेशानियां हो रही हैं, वो एक महफूज जगह पर रहकर और अपनी तमाम तहज़ीब शनाख्त को कायम रहते हुए वहाँ पे तालीम हासिल कर सकें। मैं ये समझता हूँ कि अगर आप ऐसी कोशिश कोई करते हैं और ऐसी कोई कोई पहल करते हैं तो हम दामे दरमे कदमे सोखने हर तरह से आपके साथ हैं और आप जब भी आवाज़ देंगे इंशाअल्लाह हम ज़रूर हाजिर होंगे और सिर्फ हम अकेले नहीं आएंगे, बहुत सारे लोग हमारे साथ आएंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर इस तीन रोज़ा कॉन्फ्रेंस के बाद आप कोई ऐसा अहद करते हैं कि हम एक ऐसे इदारा साज़ी की तरफ हम जाएंगे। दूसरी बात, अगर आपके चैलेंजेस हैं तो आप अपनी सफ़ों में वो इत्तेहाद पैदा कीजिए और गौर कीजिए कि आपके दरमियान वो कौन सी बुराइयां हैं जिसकी सज़ाएं आपको इस तरह से मिल रही हैं। क्या आपने इन तमाम चैलेंजेस को देखते हुए अपनी शादियों के अखराजात कम कर दिए? क्या आप इन तमाम चैलेंजेस को देखते हुए जहेज़ की लानत से अपने आप को आज़ाद कर लिया आपने? क्या इन तमाम चैलेंजेस को देखते हुए आपके अंदर तालीम का वो शऊर ज़्यादा शिद्दत से बेदार हुआ जिसकी ज़रूरत है? पूरी दुनिया आपके सामने है। मैं आपको बताता हूँ, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में वो बच्चे जिनके घरों से बहुत कम पैसे आते थे और वो बच्चे वहाँ पे बैठे हुए ढाबों पे बैठ करके, जहाँ पे पाँच रुपये की चाय पीते हुए वो न्यूयॉर्क और लंदन का ख्वाब देखते थे। और मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं आज से तकरीबन दस साल पहले एक बार जब इंग्लैंड गया तो मेरी एक स्टूडेंट जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट थी, उन्होंने मेरी दावत की ईस्ट लंदन के एक होटल में। तो जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैंने तमाम चीज़ों की कीमतें देखी जो पाउंड में थी और मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये पंद्रह बीस हज़ार की कीमत का की दावत है, तो इसे कम कर दिया जाए। तो उसने बताया कि sir I know what you are doing. हमने कहा कि what I am doing, तो उसने कहा कि you are trying to convert pound into money and then you are calculating the cost. हमने कहा you are very much right. तो उन्होंने कहा so don't worry sir, I am getting fifty five thousand pound per annum, so that why you should not be worried at all. आप अंदाज़ा लगाइए कि एक बच्ची इसी वज़ा के साथ उस यूनिवर्सिटी में आती है अपने एक मिडिल क्लास फैमिली से, फिर वो ख्वाब देखती है लंदन का, वहाँ जाकर के सेटल होती है और अच्छी जॉब करती है और उसी के साथ साथ कुछ दिनों बाद अपनी फैमिली को भी वहाँ शिफ्ट कर लेती है। ये ये कोशिशें, ये काविशें जब गार्जियंस करते हैं और वहाँ पे जब जाते हैं और उसी वज़ा पे कायम रहते हुए लंदन के माशरे में जाकर के उन चीज़ों को कबूल नहीं कर लेती जिसके बारे में आम तौर पे गलत फहमियाँ होती हैं। तो हाज़रीन, मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब इदारा साज़ी कौमें करती हैं, अपनी अंजुमनें बनाती हैं, अपने इदारे बनाती हैं, तो उन इदारों पे एक आपका एक स्पेस होता है जिसमें किसी हद तक आपकी ऑटोनॉमी होती है और उस ऑटोनॉमी के साथ साथ आप अपनी शनाख्त, अपने तशख़्ख़ुस, अपनी ज़बान, अपनी तहज़ीब को कायम रख सकते हैं। और याद रखिए, उर्दू सिर्फ एक ज़बान नहीं है, उर्दू एक तहज़ीब का नाम है। अगर ये ज़बान ख़त्म हो गई तो ये तहज़ीब ख़त्म हो जाएगी और इस तहज़ीब को कायम रखना हम सब की ज़िम्मेदारी है।
बच्चों, जिन बच्चों ने अभी अभी परफॉर्मेंस दी, इतनी अच्छी देशभक्ति के नगमे पढ़ रहे थे। हिंदुस्तान की जो गंगा जमनी तहजीब है, जिसमें हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब मिलकर रहते हैं, उसका मुजाहरा कर रहे थे। साथ ही साथ यहाँ पे जो बैतबाजी हुई, क्विज़ और मुख्तलिफ़ जो मुकाबले वो उसमें जिन बच्चों ने शामिल, जो शमूलियत की, आप ये समझ जाएं बच्चे कि ये बहुत छोटी सी चीज़ नहीं है। जब आप वहाँ से उठ करके यहाँ तक का सफ़र कर लेते हैं, यानी स्टेज का, और पब्लिक को फेस करते हैं, तो आपके अंदर जो एतमाद पैदा होता है, ये एतमाद आपको बहुत दूर तक ले जाता है। ये सफ़र बहुत छोटा सा सफ़र नहीं है, इसके पीछे माँ बाप की मेहनतें होती हैं, असातिज़ा की मेहनतें और उनकी काविशें होती हैं और उनके बहुत अरमान, उनकी बहुत कोशिश होती है। जब एक छोटा सा बच्चा आकर के स्टेज पे परफॉर्म कर रहा होता है, उस वक्त उनके वालिदैन को जा कर के आप देखिए, उनका असातिज़ा को आप जा कर के देखिए। तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि ये छोटी सी छोटी जो अपॉर्चुनिटी आपको मिले, उसमें अपने बच्चों को ज़रूर शामिल कीजिए। ये सफ़र, ये 10-20 मीटर का सफ़र नहीं है, ये ज़िंदगी की वो तमाम कामयाबियों का सफ़र है, यानी ज़मी ज़र्रे को आसमान बनाने का सफ़र है, चिराग को सूरज बनाने का सफ़र है। तो ये नन्हे मुन्ने चिराग को सूरज बनाने का सफ़र आप तय कर रहे हैं, अगर इन बच्चों को इन, इन तमाम चीज़ों में आप शामिल कर रहे हैं। आखिरी बात, मेरा ताल्लुक़ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से है और मैं इस बात पे जितना फ़ख्र करूँ कम है। मैं कभी ये सोचता हूँ कि अगर मैं उस अदारे में ना होता या अगर सर सैयद ना होते तो फिर हम आज कहाँ होते। दुआइया कलमात के साथ अपनी बात ख़त्म करता हूँ। ऐ अलीगढ़, ऐ जवां किस्मत दबिस्तान कुहन, आप सबको शामिल करना चाहता हूँ इन दुआइया कलमात में। ऐ अलीगढ़, ऐ जवां किस्मत दबिस्तान कुहन, ऐ कि तेरी फ़िक्र से ताबिंदा तेरी अंजुमन, तेरे पैमानों में लर्जा है शराब इल्म फ़न, हश्र के दिन तक फला फूला रहे तेरा चमन, मशले मीना से रोशन तेरा मैखाना रहे, रहती दुनिया तक तेरा गर्दिश में पैमाना रहे। बहुत बहुत शुक्रिया।